गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी, मैं Dushyant Bhati O2ndigitaleducation में आपका स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। बेटा आज मैं आपको एनसीईआरटी का Trigonometric फंक्शंस बताऊंगा और Trigonometric फंक्शंस में भी पहला हेडिंग है मेजरमेंट ऑफ एंगल। देखिए आप ध्यान से सुनेंगे, मेजरमेंट ऑफ एंगल। तो फर्स्टली पहला टॉपिक होता है हमारे पास में क्या, एंगल। एंगल क्या होता है? देखिए पहला टॉपिक होगा एंगल। एंगल क्या है? What is angle? Angle पहले बेटा रफली देखिए आप, द फिगर, ये कोई फिगर है मेरे पास, ये दो रेज हैं। The figure which is covered of, the figure which is covered of two rays is called angle. एक ऐसी आकृति जो दो रेखाओं से घिरी हुई होती है। देखो एक रेज ये रही और एक रेज ये रही। देखिए एक रेज ये है और एक रेज मेरे पास ये है, इसको बोलेंगे बेटा आप एंगल, दैट इज एंगल। आप इसको बोलेंगे जहां पे दो रेज मिलती हैं, इसको बोलेंगे वर्टेक्स, वर्टेक्स। और बेटा ये होती है इनिशियली लाइन, इनिशियली लाइन। इसको बोलते हैं terminally line, termini, terminal line, that is final line. इसका सिनोनिम है final line, final line, final line. तो ये होती है the figure which is covered of two rays is called angle. देखिए the figure, the figure which is covered of two rays is called, is called angle. तो बेटा ये एंगल हो गया हमारे पास में।
इसको नाम दे दिया ए, को दे दिया O, that is called B. अब एंगल्स आर टू टाइप्स, दो तरह के एंगल होते हैं, एक इंटीरियर एंगल, तो that is called interior angle, interior, interior angle जो अंदर से बनता है, देखिए ये एंगल है, जो अंदर वाला है पार्ट है वो क्या होगा, इंटीरियर एंगल, और जो हम बाहर से बनाएंगे उसको बोलेंगे exterior angle, and that is called exterior angle, exterior angle. हुआ क्लियर? अब नेक्स्ट हेडिंग होती है कि एंगल को हम दो तरह से मेजर करते हैं, एक डिग्री मेजर और एक रेडियन मेजर। डिग्री मेजर क्या होता है, देखिए डिग्री मेजर होता है बेटा one degree is equal to pi upon one eighty. तो भैया जी क्या one degree is equal to pi upon one eighty radian, इसको क्या बोलेंगे आप, वन डिग्री, ये जो साइन होता है ये होता है डिग्री मेजर का, डिग्री मेजर। और छोटा सी जो होता है बेटा ये रिप्रेजेंट करता है रेडियन मेजर, रेडियन मेजर। अब रेडियन मेजर क्या इसको बोलते हैं हम, एक रेडियन मेजर होता है one radian measure is equal to one eighty upon pi. देखिए भैया one radian is equal to one eighty upon pi degree. अब कन्वर्ट करेंगे, पहला क्वेश्चन आएगा relation between degree and radian, इन दोनों का रिलेशन। रिलेशन क्या होता है, रिलेशन यही होता है बेटा one degree is equal to pi upon one eighty radian और one radian is equal to one eighty upon pi degree. Third होता है theta is equal to L upon R. Here R जो होगी यहाँ पे, आर क्या होगा, R radius, R for radius, और एल को बोलते हैं length of arc, length of arc. Theta होता है बेटा angle between two rays, angle.
नेक्स्ट है, अब हम Exercise 3.1 का पहला क्वेश्चन आपको बताएंगे। देखिए वेरी सिंपल, क्या है पहला question? Find the radian measure corresponding to the following degree measure. यानी हमको डिग्री दे रखा है और डिग्री को हम रेडियन में कैसे कन्वर्ट करते हैं। देखिए डिग्री को हम रेडियन में कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो मैंने अभी आपको बताया था कि 1 डिग्री is equal to होता है पाई अपॉन 180 रेडियन। तो बेटा क्वेश्चन फर्स्ट का फर्स्ट है 25 डिग्री। देखिए 25 को क्या लिखेंगे आप, 25 into pi upon 180 radian. Five five जा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, क्या आ जाएगा बच्चा ये five pi upon thirty six, यानी रेडियन मीजर। आया समझ में? एक बार और देखिए, 25 को पाई अपॉन 180 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 5 से डिवाइड करेंगे, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तीन बचे, फाइव सिक्स जा थर्टी, फाइव थ्री हुआ क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेकंड पार्ट में minus forty seven degree thirty minute, forty seven degree thirty minute, forty seven degree thirty minute को क्या लिखेंगे? सबसे पहले हम मिनट को, सबसे पहले हम मिनट को डिग्री में कन्वर्ट करेंगे। तो मिनट्स को डिग्री में कन्वर्ट करने के लिए 60 से डिवाइड कर देंगे, तो 0 से 0 कट जाएगी, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, तो बेटा ये हो जाएगा forty seven whole one upon two, यानी ninety four is equal to ninety five upon two degree. यानी हमारे पास में क्या आ गए, माइनस के ninety five upon two degree. अब डिग्री को कैसे करेंगे, ninety five by two into pi upon one eighty radian. तो बेटा क्या मिल जाएगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, थर्टी सिक्स, फाइव वन जा फाइव, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव। तो डेट इज कॉल्ड माइनस के nineteen pi upon seventy two radian. Similarly third is Third is 240 degree. देखिए बेटा मेरे साथ करेंगे आप। 240 को कैसे लिखेंगे? 240 into pi upon 180 radian. Zero से जीरो कट जाएगी, सिक्स थ्री जा एट्टीन, सिक्स फोर जा twenty four, that is called four pi by three radian. Clear आया सबकी समझ में? Last one is, last question है 520 डिग्री। देखिए भैया जी 520 डिग्री को आप कैसे कन्वर्ट करेंगे? पाई अपॉन 180 से मल्टीप्लाई कर देंगे। देखिए जीरो से जीरो कनेक्ट हो जाएगी, टू टू जा फोर, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू नाइन जा एटीन, तो ये क्या हो जाएगा 26 पाई अपॉन नाइन रेडियन। वैसे ही हम सेकंड क्वेश्चन पाएंगे। अब हम find the degree measure corresponding to the radian measure. देखिए अब हम इस क्वेश्चन को कैसे करते हैं, 11 अपॉन 16 लिखेंगे और 180 अपॉन पाई से बेटा मल्टीप्लाई कर देंगे, 180 अपॉन पाई से मल्टीप्लाई। अब देखिए पाई की वैल्यू ट्रिग्नोमेट्री में क्या होती है, 22 अपॉन सेवन। देखिए आप लोग जानते हैं, तो 11 अपॉन 16 180 अपॉन 22 इंटू सेवन, तो 11 टू जा बेटा 22, टू नाइन जा टू एट जा 16, ये 45, तो क्या, क्या मिल जाएगा मुझे 45 इंटू सेवन अपॉन एट। अब हम इसकी मल्टीप्लाई करेंगे 45 की 7 में। देखिए 45 इंटू सेवन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, कैरी हो गया थ्री, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट और थ्री डिवाइड बाई एट, तो बच्चे ये आ जाएगा थ्री हंड्रेड फिफ्टीन अपॉन एट।
एट थ्री ट्वेंटी फोर, इलेवन में से फोर जाएंगे तो सेवन, एट नाइन या सेवेंटी टू, थ्री बचा बेटा। तो क्या मिला मुझे? Thirty nine degree three upon eight minute, thirty nine degree three upon eight minute into sixty. अब सिक्स थ्री जा एटीन, सिक्स थ्री जा, क्योंकि हम जब डिग्री को मिनट में कन्वर्ट कर दें तो सिक्सटी से मल्टीप्लाई करते हैं बेटा, तो ये जाएगा एट टू जा सिक्सटीन, टू बचा, एट टू जा सिक्सटीन, फोर रिमाइंडर बच जाएगा। तो क्या लिखेंगे इसको आप, that is thirty nine degree one eighty upon eight, इससे इसको मल्टीप्लाई करेंगे, डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए thirty nine degree twenty two minute four upon eight. Again बेटा मिनट को हम सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, सिक्सटी से फिर अगेन मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये हो जाएगा फोर टू जा एट, टू थ्री जा सिक्सटीन, यानी आंसर आ जाएगा हमारा thirty nine degree twenty two minute thirty second. अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए क्वेश्चन सेकंड बेटा, माइनस के four, minus four, minus four को कैसे कन्वर्ट करेंगे आप, देखिए माइनस फोर, माइनस फोर क्या है, one eighty upon pi, one eighty upon pi, यानी minus four into one eighty upon twenty two into seven, two nine जा एटीन, टू वन जा टू, क्या मिलेगा, नाइन फोर जा thirty six into seven upon eleven. अब थ्री सिक्सटी में सेवन की मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री सिक्सटी में बेटा सेवन की मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिल जाएगा, देखिए three sixty multiply by seven, zero seven six जा फोर्टी टू, कैरी फोर हो गया, यानी minus two five two zero upon eleven. इसमें आप इलेवन से डिवाइड करेंगे तो इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, थ्री, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, जीरो वन, इलेवन नाइन जा नाइन्टी नाइन। क्या मिल जाएगा मुझे बेटा अब ये डिग्री में मिल जाएगा। देखिए two two nine degree one upon eleven minute. Now we will convert one upon eleven multiply by sixty. Sixty में इलेवन से अगेन मल्टीप्लाई कर दो बेटा, इलेवन फाइव से fifty five, five minus two two nine degree five whole five minute five upon eleven multiply by sixty. अब क्या करेंगे आप, फाइव में सिक्सटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री हंड्रेड आ जाएगा और थ्री हंड्रेड का इलेवन से डिवाइड कर देंगे तो इलेवन थ्री जा थर्टी थ्री ज़्यादा हो जाएगा, इलेवन टू जा ट्वेंटी टू, एट बचा जीरो, इलेवन सेवन जा, तो बेटा ये मिल जाएगा मुझे two two nine degree five minute twenty seven second. Now next question, इस तरह से हम इसको डिग्री मेजर में कन्वर्ट कर लेंगे। और अगला क्वेश्चन है five pi by three, five pi by three. देखिए फाइव पाई बाई थ्री को फाइव पाई बाई थ्री इसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, वन एट्टी बेटा वन एट्टी अपॉन पाई से, देखिए वन एट्टी अपॉन पाई से मल्टीप्लाई कर दिया तो पाई से पाई कैंसिल आउट, थ्री सिक्स जा eighteen, that is three hundred degree. Next question है seven pi by six, fourth question है बेटा seven pi by six, again one eighty upon pi, pi से पाई कैंसिल, सिक्स थ्री जा एटीन, यानी टू वन जीरो डिग्री आ गया। आ गया समझ, क्लियर अच्छे से? कोई डाउट हो तो बेटा कमेंट में मुझे ज़रूर बताएं। आगे सेकंड क्वेश्चन में चलेंगे आप। देखिए सॉरी थर्ड क्वेश्चन है। थर्ड क्वेश्चन में क्या कह रहा है? A wheel makes 360 revolution in one minute through how many radian does, यानी एक व्हील है, व्हील देखा है आपने? व्हील होता है बेटा, एक इंजन होता है, इंजन, एक इंजन का जो पहिया होता है उसको आप व्हील बोलते हैं। तो एक व्हील है और एक व्हील जो है एक मिनट में, एक व्हील एक मिनट में 360 रिवॉल्यूशन करता है, यानी 360 राउंड लगाता है, चक्कर लगाता है। रिवॉल्यूशन मीन्स चक्कर, एक मिनट में, यानी वन मिनट। सॉल्यूशन देखेंगे इसका आप, वन मिनट में makes revolution is equal to 360, यानी एक मिनट में जो बनाता है रिवॉल्यूशन कितने बनाता है? 360। तो बेटा एक मिनट का मतलब है 60 सेकंड में कितने रिवॉल्यूशन बनाएगा। देखो 60 second makes revolution in 360, तो वन सेकंड में कितने रिवॉल्यूशन बनाएगा? One second makes the revolution 360 upon 60, यानी सिक्स रिवॉल्यूशन, सिक्स। देखो आप समझो पहले एक बार, एक व्हील जो होता है जब वो एक बार ऐसे घूमेगा, एक राउंड लगाएगा, देखिए आप, जब उसने एक राउंड लगाया तो कितने डिग्री का एंगल बना? 90, 180, 270, 360। तो एक रिवॉल्यूशन जो है कितने डिग्री का एंगल बनाएगा? यानी one revolution, one revolution makes an angle is equal to 360 degree. एक रिवॉल्यूशन यानी एक चक्कर में कितने का एंगल बनेगा? 360 डिग्री का। और हमारे पास कितने रिवॉल्यूशन है बेटा? सिक्स। तो six revolution, six revolution makes an angle is equal to 360 into six, two one six zero degree. 360 into six क्या हो जाएगा? 2160 डिग्री। अब इस डिग्री को आप कन्वर्ट कर देंगे किसमें? Through how many radian does it turn in one second, यानी वन सेकेंड में।
तो two one six zero into pi upon one eighty, zero से जीरो कैंसिल, सिक्स थ्री जा एट्टीन, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स बेटा, twelve pi radian, twelve pi radian. एक बार दोबारा देखेंगे, एक मिनट में मिक्स बनाता है रिवॉल्यूशन कितने, थ्री सिक्सटी, लेकिन एक मिनट का क्या मतलब होता है, सिक्सटी सेकेंड, यानी सिक्सटी सेकेंड में कितने रिवॉल्यूशन बनाएगा वो, थ्री सिक्सटी। एक ही बात है, एक मिनट बोलो या थ्री सिक्सटी बोलो। तो एक सेकंड में कितने रिवॉल्यूशन बनाएगा, वन सेकंड में, देखिए वन सेकंड में बना देगा कितने, थ्री सिक्सटी अपॉन सिक्सटी, यानी थ्री सिक्सटी अपॉन सिक्सटी यानी सिक्स रिवॉल्यूशन। अब एक रिवॉल्यूशन का मतलब होता है बेटा एक चक्कर पूरा, एक चक्कर जब लगाएगा पूरा कंप्लीट एंगल बन जाएगा। पूरा कंप्लीट एंगल जो होता है हमारे पास वो थ्री सिक्सटी डिग्री का होता है। कितने का होता है, थ्री सिक्सटी डिग्री का। तो one revolution makes an angle is equal to three sixty degree. तो सिक्स रिवॉल्यूशन कितने का बना देगा, थ्री सिक्सटी इंटू सिक्स, यानी टू वन सिक्स जीरो डिग्री। अब डिग्री को हम कन्वर्ट करना लास्ट क्वेश्चन में बता चुके हैं आपको, two one six zero into pi upon one eighty, zero से जीरो कैंसिल, सिक्स थ्री जा एटीन, क्या हो जाएगा थर्टी सिक्स, and that is called twelve radian. अब नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे बेटा। देखिए अगला क्वेश्चन में क्या कह रहा है, find the degree measure of the angle subtended at the centre of a circle of radius hundred centimetre by an arc of length twenty two centimetre. Find the degree measure of angle subtended centre of a circle. देखिए arc of length, arc of length दिया बेटा, ये कोई थीटा है, ये रेडियस है, आर्क ऑफ लेंथ रेडियस दिया उसने हमें hundred centimetre, arc of length दी हुई है ट्वेंटी टू। कहने का मतलब है R is equal to hundred centimetre, arc of length लिखेंगे radius, arc of length, arc of length L is equal to बेटा ट्वेंटी टू सेंटीमीटर। तो मैं अभी एक आपको फॉर्मूला बताया था, क्या थीटा is equal to होता है L upon R, theta is equal to होता है एल अपॉन आर। अब एल की वैल्यू क्या है ट्वेंटी टू, रेडियस क्या है हमारे पास में हंड्रेड, तो टू वन जा टू, टू वन जा टू, क्या आ गए eleven upon fifty, eleven upon fifty, theta की वैल्यू आ जाएगी बेटा इलेवन अपॉन फिफ्टी। अब फाइंड द डिग्री मेजर पूछ रहा है इसका, into one eighty upon pi. देखिए क्या आएगा इसका, जीरो से जीरो, फाइव थ्री से फिफ्टीन, आप इसको ऐसे रहने दो, eleven into one eighty, fifty into twenty two into seven, eleven two जा ट्वेंटी टू बेटा, टू नाइन जा सिक्सटी थ्री अपॉन फाइव, इससे इसको डिवाइड कर देंगे आप, क्या आएगा ये होगा बेटा twelve degree three upon five multiply by sixty यानी वन एट्टी, फिर डिवाइड कर देंगे फाइव का, तो ये आ गया बच्चे twelve degree thirty six minute, twelve degree thirty six minute. Next question देखिए बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, in a circle of diameter, कोई सर्कल है, देखिए एक कोई सर्कल है, इस सर्कल के अंदर डायमीटर कितना है फोर्टी, यानी ये ट्वेंटी है, ये ट्वेंटी, तो पूरा डायमीटर क्या हो जाएगा फोर्टी, यानी two R is equal to Two R is equal to forty centimetre, तो आर इज इक्वल टू क्या जाएगा, twenty centimetre. Length of chord, length of chord L is equal to twenty centimetre. तो देखिए बेटा, जब ये सेंटर ऑफ सेंटर है तो ये ट्वेंटी है, तो ये भी तो इसकी रेडियस होगी, ये भी तो रेडियस होगी ना इसकी। अब ये रेडियस होगी तो ये रेडियस भी कितनी होगी, ट्वेंटी सेंटीमीटर। किसी सर्किल में रेडियस ट्वेंटी है और लेंथ ऑफ आर्क भी ट्वेंटी है, तो कौन सा ट्रायंगल बनेगा बताइए आप। किसी ट्रायंगल की तीनों साइड जब इक्वल होती है तो कौन सा ट्रायंगल बनता है, इक्विलेटरल ट्रायंगल। कौन सा, इक्विलेटरल ट्रायंगल। इक्विलेटरल ट्रायंगल की एक तीनों साइड इक्वल होती है तो थीटा कितना हो जाएगा, थीटा हो जाएगा सिक्सटी डिग्री। सिक्सटी डिग्री को हम रेडियन में कन्वर्ट कर लेंगे, पाई अपॉन वन एट्टी, जीरो से जीरो कट जाएगा, सिक्स थ्री जा एटीन, यानी theta is equal to pi upon three आ गया। अब बेटा we know theta is equal to L upon R, theta की वैल्यू होगी पाई अपॉन थ्री, एल आर की वैल्यू क्या हो जाएगी ट्वेंटी, तो ये हो जाएगा L is equal to twenty pi upon three, L is equal to twenty pi upon three radian. Next question है, देखिए, if in two circles, if in two circles, दो सर्किल्स हैं मेरे पास, if in two circles arc of the same length, यानी आर्क ऑफ सेम लेंथ है L one is equal to L two, दो सर्किल हैं, इनकी जो आर्क है दोनों की सेम है, L one is equal to L two is equal to L है। सबटेंडेड एंगल थीटा वन क्या दे रखा है बेटा, सिक्सटी डिग्री। अब आप सिक्सटी डिग्री को रेडियन में कन्वर्ट करेंगे तो सिक्सटी डिग्री को जब हम रेडियन में कन्वर्ट करते हैं तो क्या हो जाता है, pi upon one eighty, zero zero six three eighteen, theta is equal to क्या हो गया, pi by three. Next theta two दिया गिवन है seventy five degree, we will convert into radian, seventy five into pi upon one eighty, तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन।
थ्री फाइव जा फिफ्टीन, थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स। थीटा टू क्या आ जाएगा बेटा? फाइव पाई अपॉन ट्वेल्व। अब हमसे क्या पूछ रहा है वो? Find the ratio of their radius, यानी रेडी। तो रेशियो पूछ रहा है, थीटा इज इक्वल टू होता है एल अपॉन आर, तो we will write R one is equal to L one upon theta one. Clear? हम आर को इधर ले गए बेटा और थीटा को यहाँ ले गए। ये फर्स्ट एंगल के लिए हो गया, फर्स्ट सर्किल के लिए। सिमिलरली, सिमिलरली दूसरे वाले ट्रायंगल के लिए, सर्किल के लिए क्या हो जाएगा? R two is equal to L two upon theta two. अब हमसे रेशियो पूछा है उसने, तो रेशियो के लिए क्या कर देते हैं? R one upon R two is equal to L one upon theta one L two upon theta two. L one L two और एल है, एल वन और एल टू दोनों सेम है, तो इसको आप L one upon theta one लिखेंगे, एल अपॉन थीटा टू लिखेंगे। तो बेटा एल से एल कट जाएगा और जो फोर्थ डिजिट होती है नीचे ये ऊपर पहुंच जाती है, तो theta two upon theta one आ जाएगा। थीटा टू की वैल्यू क्या आई थी? Five pi upon twelve upon theta one की वैल्यू आई थी pi upon three, four digit ऊपर फिर पहुंच गई, तो ये आ गया five pi upon twelve into three upon pi, pi से पाई कट गया, थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो ये आ गया फाइव अपॉन फोर, यानी R one ratio R two हो गया फाइव रेशियो फोर। क्लियर बेटा, आ गया समझ में? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? Find the angle in radian through which the pendulum swings if its length is 75 degree, 75 centimeter and the tip describe an arc of length is equal to 10 centimeter. देखिए तो आपसे थीटा पूछ रहा है, theta is equal to L upon R होता है, तो उसने एल हमको दिया है क्या, लेंथ ऑफ आर्क क्या दिया है, length of arc 10 centimetre, R दी हुई है बेटा 75 सेंटीमीटर, तो 10 अपॉन 75 थीटा की वैल्यू हो गई। सिंप्लीफाई कर लेंगे इसको, फाइव टू जा टेन, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, थीटा की वैल्यू क्या होगी two upon fifteen radian. Second part में क्या कह रहा है, थीटा सेकंड पार्ट में क्या कह रहा है? Theta is equal to L upon R. बेटा एल इज इक्वल टू क्या है? फिफ्टीन सेंटीमीटर और आर इज इक्वल टू है सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर। तो थीटा इज इक्वल टू क्या हो जाएगा? Fifteen upon seventy five radian. Simplify कर लो इसको, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव वन जा फाइव, यानी three upon fifteen radian. Next is third क्या रहा है? थर्ड में दिया हुआ है theta is equal to L upon R, here L is equal to twenty one centimetre, R is equal to seventy five centimetre. तो theta is equal to L upon R, twenty one upon seventy five, three seven जा ट्वेंटी वन, थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन। तो बेटा ये क्या हो जाएगा? थीटा की वैल्यू हो गई seven upon twenty five radian. आ गया समझ में आपकी में? आपको डाउट है कोई तो बेटा ज़रूर कमेंट में लिख के मुझे भेजें।